Hi guys, welcome back to my channel stitching game with Jyoti. तो मैं हूँ ज्योति और आज के वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ एक दुपट्टे का रीयूज़। तो यहाँ पर मैंने एक चिकनकारी दुपट्टे को reuse करके एक कुर्ती क्रिएट की हुई है। तो I hope video आपके लिए हेल्पफुल रहेगी और अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा एंड मेक श्योर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरी आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर दुपट्टे को लिया हुआ है एंड मेज़रमेंट जो है वो मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी कि मैं कौन से मेज़रमेंट का ये कुर्ती जो है बना रही हूँ। एंड उसके बाद दुपट्टे को हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे चार फोल्ड में। ये जो बॉर्डर है दुपट्टे का ये सिर्फ नीचे की साइड में है, तो इसको मुझे कुर्ती के नीचे के पार्ट में लाना है, इसलिए मैं इसकी कुर्ती जो है बिल्कुल लॉन्ग बनाऊंगी। तो ये पूरा दुपट्टा का जो है कुर्ती मैं बना दूंगी। तो दुपट्टा जो है वो दो मीटर का है एंड यहाँ पर मैं मेज़रमेंट रख दूँगी। तो मेज़रमेंट जो है वो मैं दस इंच का ले रही हूँ। इसके बाद यहाँ पर हम शोल्डर मार्क करेंगे। तो शोल्डर यहाँ पर मैं सात इंच मार्क कर रही हूँ एंड उसके बाद साढ़े छः इंच का यहाँ पर आर्म होल बना रही हूँ। तो साढ़े छः इंच पे हम इस तरीके से एक बॉक्स बना लेंगे एंड उसके बाद यहाँ पर हम तेरह इंच पे एक निशान लगा लेंगे जो हमारी वेस्ट का नाप होगा। एंड यहाँ पर जो मेज़रमेंट मैं ले रही हूँ वो दो इंच कम करके यहाँ पर आठ इंच का ले रही हूँ। एंड उसके बाद हम इसको इस तरीके से मिला के यहाँ लगभग बीस इंच पर इसका जो हम ओपन करते हैं स्लिट वो हम बीस इंच पर देंगे। तो बीस इंच पर यहाँ पर एक निशान में लगा दे रही हूँ। एंड उसके बाद एक इंच अंदर की तरफ आके आर्म होल पे इस तरीके से मार्क करके वहाँ से इसको हाथों से अच्छे से गोलाई दे देंगे। एंड उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो एंड इसकी जो लेंथ होगी ना, ये पूरी लेंथ मुझे लेनी है जितनी भी दुपट्टे की है, तो ये टोटल चालीस लेंथ है इसकी। एंड यहाँ पर बॉर्डर के नीचे मैं थोड़ा सा फैब्रिक निकाल देना है क्योंकि हमें बॉर्डर बिल्कुल जितना बॉर्डर है उतना ही चाहिए इसकी जो है लेंथ। तो उसके बाद यहाँ पर हमने जहाँ जहाँ पर निशान लगाया है वहाँ से हम इसको कट करके निकाल देंगे। नेक को हमें नहीं कट करना है, हमें सारी कटिंग कर लेनी है बस नेक को छोड़ के, क्योंकि नेक जो है वो आगे और पीछे दोनों का अलग अलग करना है, इसीलिए हम नेक को अलग अलग ही काटेंगे। एंड इसमें ना मुझे कोई अस्तर नहीं लगाना है क्योंकि इसका जो लाइनिंग वाला कपड़ा है वो मैंने अलग से स्टिच किया हुआ है, तो उसको पहनना है, इसमें कोई भी अस्तर नहीं यूज़ करना। अगर आप अस्तर यूज़ करना चाहते हो तो कर सकते हो क्योंकि ये जॉर्जेट का फैब्रिक होता है, दुपट्टे का काफ़ी हल्का होता है। तो यहाँ पर मैं कोई भी लाइनिंग वगैरह नहीं यूज़ कर रही हूँ। तो भी आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने इसकी कटिंग कर ली है। एंड उसके बाद हम इसका नेक कट करेंगे। तो नेक के लिए यहाँ पर मैं तीन इंच पे एक निशान लगाऊंगी एंड उसके बाद नेक की जो लंबाई है वो मैं यहाँ पर रख रही हूँ पाँच इंच। पाँच इंच पे इस तरीके से मार्क करके पहले हम नेक को कट कर लेंगे, यहाँ पर अच्छे से गोलाई दे देंगे। एंड उसके बाद आगे का जो नेक होगा ना वो थोड़ा सा मैं छः इंच का रखूँगी। तो सबसे पहले मैं पाँच इंच का यहाँ पर कट कर ले रही हूँ एंड उसके बाद आगे वाला जो नेक है वो थोड़ा सा एक इंच और ट्रिम कर देंगे। आप दोनों बराबर भी रख सकते हो।
एंड उसके बाद हम इसकी स्लीव्स को कट करेंगे। तो ये जो बॉर्डर है ना, ये इतना बचा हुआ है कि स्लीव्स पे ये आराम से आ जाएगा। तो यहाँ पर मुझे जो स्लीव्स बनानी है वो मुझे बेल स्लीव्स बनानी है। तो जो बेल मुझे जोड़नी है वो मुझे इस बॉर्डर के पास से ही जोड़नी है। तो मैं सिर्फ उतना ही काटूंगी जितनी लेंथ मुझे बेल तक की चाहिए। तो उसके लिए मुझे जो लेंथ चाहिए वो मुझे 11 इंच की चाहिए। तो सबसे पहले मैं इसको इस तरीके से फोल्ड कर दूंगी एंड फोल्ड करने के बाद यहाँ पर मैं 11 इंच पे एक निशान लगा दूंगी, इसका जो मेज़रमेंट होगा। एंड उसके बाद यहाँ पर मैं थोड़ा सा कट कर लूँगी हाफ इंच छोड़ के, क्योंकि बाकी का कपड़ा हमें नहीं चाहिए, हमें सिर्फ बॉर्डर के पास का कपड़ा चाहिए। एंड यहाँ पर हम 8 इंच पे निशान लगाएंगे एंड यहाँ 2 इंच हम नीचे आएंगे एंड जहाँ पर हमने निशान लगाया 2 इंच का, वहाँ पर हम इसको इस तरीके से कर्व दे देंगे। तो कर्व हमें अच्छे से देना है। एंड उसके बाद यहाँ से हम थोड़ा सा नीचे की तरफ तिरछा होते हुए आएंगे, क्योंकि नीचे जो हमें रखना है वो हमें 6 इंच का रखना है। तो लगभग 6 इंच तक हम इस तरीके से आप देख सकते हो निशान लगा देंगे। अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे, जहाँ जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ से हम इसकी कटिंग करके इसको निकाल देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसकी कटिंग जो है वो करके निकाल दी है। अब हम इसकी बेल को काटेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर इसमें कपड़ा इतना बचा हुआ है कि इसमें हम काफ़ी घेरदार बना सकते हैं। आपका जितना भी कपड़ा हो आप उसमें भी बना सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा कपड़ा नहीं है तो आप जो प्लीट्स वाली या फिर गैदर वाली स्लीव्स होती हैं आप उसे भी बना सकते हो। तो इस तरीके से मैं कपड़े को जो है वो 4 फोल्ड में फोल्ड करूँगी, क्योंकि मुझे लेंथ उसकी जो है ना बहुत ज़्यादा नहीं रखनी, लगभग 10 इंच ही रखनी है। तो इसके लिए मैं इसको 4 फोल्ड में फोल्ड करूँगी कुछ इस तरीके से। फोल्ड करने के बाद हम दोनों तरफ से इसका नाप ले लेंगे कि ये 10 इंच आ रहा है या नहीं। अगर नहीं आ रहा है तो मैं उसे फिर से सेट कर देंगे। तो चेक कर लेंगे एक बार 10 इंच आ रहा है या नहीं। एंड उसके बाद इसका जो कोना है ना वहाँ पर हम टेप को रखेंगे और 10 इंच पे इस तरीके से हम गोलाई में निशान लगाते हुए चले आएंगे। तो जैसे हम अम्ब्रेला फ्रॉक की कटिंग करते हैं ना, सेम वैसे ही हमें इसको निशान लगाना है, बिल्कुल राउंड में। पहले नीचे का निशान लगा लेंगे, उसके बाद ही ऊपर का लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका निशान मैंने लगा लिया है। एंड ऊपर जो है वो हमें 6 इंच का लेना है। तो उसके लिए हम यहाँ पर 2 इंच पे एक निशान लगाएंगे। यहाँ पर पहले हम नाप लेंगे कितना आ रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पर 2 इंच पे हम निशान लगाते हुए इसको अच्छे से गोलाई दे देंगे कि ऊपर का जो स्लीव्स है ये कभी-कभी ज़्यादा भी हो जाता है, तो जो एक्स्ट्रा होगा उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो अभी जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने जहाँ जहाँ पर निशान लगाया है यहाँ से हम एक बार चेक कर लेंगे कि कितना है कितना नहीं। एंड उसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। तो जहाँ जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ से हम इसको कट करके निकाल देंगे। ये जो स्लीव्स है ये मैंने फुल सर्कुलर काटी हुई है, आप हाफ सर्कुलर भी काट सकते हो। एंड उसके बाद स्लीव्स को कट करने के बाद ना इसका जो एक साइड में इसका पार्ट जो है वो बंद होता है, तो उसको हम कट करके इसको दो पार्ट में इस तरीके से डिवाइड कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी जो दो स्लीव्स हैं वो मिल गई हैं। तो अभी मैं बता सक तो अब हम देखेंगे कि इसको हमें स्लीव्स में जोड़ना कैसे है। तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो फुल सर्कुलर ये स्लीव्स कटी हुई है।
तो इसको हम स्लीव्स में जोड़ेंगे। ये जो बॉर्डर है, इसमें हमें ऐसे जोड़ना है कि बॉर्डर जो है सिर्फ बॉर्डर बॉर्डर ही बाहर दिखे, एक्स्ट्रा जो हमने आधा इंच लिया है वो सिलने में आ जाएगा। तो सीधी तरफ हम इसको रखेंगे और इस तरीके से इसमें सिलाई लगा देंगे। दोनों स्लीव्स को हमें ऐसे ही करना है। पहले हम इसको जोड़ लेंगे, फिर स्लीव्स को कपड़े में अटैच करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके शोल्डर को अटैच करेंगे सूट के। तो मैं शोल्डर को अटैच करके आपको दिखाती हूँ कैसे करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ये शोल्डर पहले हम अटैच कर लेंगे। शोल्डर को अटैच करने के बाद हमें इसके नेक को फिनिश करना है। तो नेक जो है वो हम बायस पट्टी से फिनिश करने वाले हैं। आप फ्यूजिंग पेपर से भी कर सकते हो, जैसा भी आप कंफर्टेबल हो। तो यहाँ पर मैं इसको बायस पट्टी से कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो पट्टियाँ काटी हुई हैं, जो कि ये तिरछी पट्टियाँ होती हैं जिससे ये स्ट्रेच हो। तो इन पट्टियों को हमें इस तरीके से रखते हुए सिलाई लगानी है। एंड उसके बाद जब हम ये पूरी सिलाई लगा लें, then हमें इनको पलट के बाहर की तरफ एक सिलाई लगा देनी है। इनको थोड़ा सा आप स्ट्रेच करते हुए भी लगा सकते हैं अगर आपका कपड़ा कम पड़ रहा हो तो, क्योंकि स्ट्रेच करने से फिनिशिंग अच्छी आ जाती है। तो यहाँ पर मैं इसके नेक की फिनिशिंग कर रही हूँ। तो इस तरीके से मैं इसकी जो पट्टी थी इसको रख के इस पर इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। एंड ये सिलाई हमें पूरी लगाने के बाद इसको पलट के फिनिश करनी है। तो पहले हम इसकी पूरी सिलाई लगा लेंगे एंड उसके बाद एंड उसके बाद हम इसको इस तरीके से, आप इसे बाहर की तरफ भी कर सकते हो, अंदर की तरफ भी कर सकते हो, पर बाहर की तरफ करने से क्या होता है ना कि इसकी फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी दिखती है। तो इसके लिए मैं इसको इसके बाहर की तरफ से इस तरीके से फिनिश कर रही हूँ एंड अच्छे से इसका जो है पूरा नेक में फिनिश कर ले रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो है नेक मैंने फिनिश कर लिया है एंड इसकी स्लीव्स को भी मैंने अटैच कर दी है। एंड यहाँ पर स्लीव्स को मैंने इसकी कुर्ती में भी लगा दी है। एंड उसके बाद हमें क्या करना है, इसकी हमें पूरी सिलाई लगानी है, यानी कि ऑल ओवर सिलाई करनी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसके साइड में हमने जो एक एक इंच एक्स्ट्रा लिया था, आप जितना भी मार्जिन रखे हो उतना छोड़ के आप इसके किनारे किनारे सिलाई लगा लें। तो सिलाई हमें कहाँ लगानी है, लगभग बीस इंच तक लगानी है। जहाँ से हमें इसकी स्लिट देनी है सिर्फ वहीं तक की सिलाई लगानी है। तो यहाँ तक मैं इसकी सिलाई लगा लूँगी एंड सिलाई लगाने के बाद इसको मैं फोल्ड कर दूँगी। तो इस तरीके से मुझे इसको फोल्ड करना है, ये आप देख सकते हो। इसको मैं इस तरीके से फोल्ड करके इस पर सिलाई लगा लूँगी। तो ये हमें चारों तरफ करना है एंड पूरी सिलाई हमें लगा लेनी है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसकी साइड की जो सिलाई है वो लगा ली है। तो यहाँ पर हमारी जो कुर्ती है वो बन के तैयार हो गई है। इसको यहाँ पर मैंने एक इनर के साथ में स्टाइल किया हुआ है। I hope video आपको पसंद आया हो। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा एंड मेक श्योर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मैं मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।